हेलो, नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपका। और इस वीडियो लेक्चर के अंदर हम बात कर रहे हैं होस्ट रेंज ऑफ pathogen की। ठीक है, होस्ट रेंज ऑफ pathogen क्या है, मतलब कि pathogen का एक स्पेसिफिक रेंज होता है, ठीक है ना, उसको हम बोलते हैं होस्ट रेंज। ठीक है, pathogen का एक स्पेसिफिक रेंज होता है, pathogen उसी रेंज के अंदर फंक्शन कर सकता है। ठीक है, उसी चीज़ को हम क्या बोल रहे हैं, होस्ट रेंज बोल रहे हैं। बात समझ में आ गई? उसी चीज़ को हम क्या बोलेंगे, होस्ट रेंज बोलेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर हम शुरू करते हैं हमारा ये टॉपिक और बातें समझते हुए चलते हैं हम कि होस्ट रेंज में हमें किस तरह से इनपुट करना है। ठीक है, चलिए, होस्ट रेंज ऑफ pathogen. ठीक है, देखो कुछ चीज़ें हम ये समझते हैं यहाँ पर कि जो pathogen होता है ना, वो हर प्लांट स्पीसीज के लिए स्पेशल होता है। ठीक है, pathogen हर प्लांट स्पीसीज के, स्पीसीज के लिए क्या होगा, स्पेशल होगा। बात समझ में आ रही है मेरी? ठीक है, कैसे होगा, जैसे मान लीजिए कोई pathogen है और वो pathogen, अ, किसी पर्टिकुलर, अ, पार्ट पर अटैक करता है। ठीक है, देखो जैसे कि, अ, गेहूँ में लगने वाला जो रोग है वो केवल गेहूँ में ही होगा, ठीक है ना, वो टमाटर में नहीं होगा, आलू में नहीं होगा, गोभी में नहीं होगा, वो केवल गेहूँ के अंदर ही होगा। तो ये बात समझ में आए, यानी कि उस pathogen का एक स्पेसिफिक रेंज है कि उस पर्टिकुलर स्पीसीज पर ही वो क्या कर सकता है, अटैक कर सकता है। ठीक है, दूसरी चीज़, जैसे मान लीजिए हमारे पास में ये दो प्लांट है, ध्यान से समझना बात को, ठीक है, ये दो प्लांट है, एक प्लांट ये है और एक प्लांट हमारे पास ये है। ठीक है, दो अलग-अलग स्पीसीज के प्लांट है अपने पास में। मान लीजिए कोई pathogen है और वो pathogen यहाँ पर इस लीफ के ऊपर रोग पैदा करता है। ठीक है, तो ये pathogen स्टेम के ऊपर नहीं करेगा। ठीक है, ये स्पेसिफिक रेंज हो गई इसकी कि ये केवल स्टेम के ऊपर नहीं करेगा, केवल लीफ के ऊपर ही जो है अपनी डिजीज कोज कर सकता है। मतलब इसको फूड केवल मिलेगा लीफ से। ठीक है, कुछ pathogen ऐसे होंगे जो pathogen केवल स्टेम के ऊपर ही अपना डिजीज जो है वो कोज कर सकते हैं, वो ली-, वो लीफ के ऊपर ट्रांसफर नहीं होंगे। ठीक है ना, कुछ pathogen ऐसे होते हैं, कुछ माइक्रोब्स pathogen ऐसे होते हैं जो केवल रूट के अंदर ही अपना, अ, जो है रोग पैदा करते हैं, रूट के अंदर ही वो अपना ग्रोथ करते हैं। इसी प्रकार से जो pathogen यहाँ पर रूट में रोग पैदा कर रहा है वो दूसरे प्लांट की रूट में रोग पैदा नहीं करेगा, ठीक है। यहाँ इस लीफ के अंदर कोई अगर pathogen यहाँ इस लीफ में रोग पैदा कर रहा है तो वो यहाँ इस लीफ में रोग पैदा नहीं करेगा। बात समझ में? जो यहाँ स्टेम में पैदा कर रहा है वो यहाँ नहीं करेगा, और जो इस प्लांट के ऊपर लीफ के अंदर या स्टेम के अंदर या रूट के अंदर अपनी डिजीज कोज कर रहा है वो इस प्लांट के ऊपर नहीं करेगा। बात समझ में आ गई? तो ये एक स्पेसिफिक रेंज है इनकी। तो हम कह सकते हैं कि पर्टिकुलर प्लांट के लिए pathogen भी क्या होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट होते हैं। यहाँ तक कि उनके पर्टिकुलर ऑर्गन के लिए भी वो डिफरेंट होते हैं। उसके अलावा जैसे मान लीजिए कुछ pathogen है, देखो प्लांट स्पीसीज के लिए तो समझ में आ गया हमें कि भाई अलग-अलग प्लांट स्पीसीज के हिसाब नहीं करेगा, ठीक है। प्लांट पार्ट के हिसाब से भी समझ में आ गया कि भाई लीफ के अंदर रोग पैदा करने वाला जो pathogen है वो लीफ के अंदर ही करेगा, वो स्टेम के ऊपर रोग पैदा नहीं करेगा। ये बात समझ में आती है हमें, ठीक है। चलिए यहाँ तक की बात समझ में आई। अब देखो जैसे मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल बात करें हम कि ये लीफ है, ठीक है, और इस लीफ की दो तरह की चीजें हैं। एक तो है इसका सरफेस, एक तो इसका क्या है सरफेस, मतलब कि ऊपर की सतह है, ठीक है। दूसरा जब हम इसको काट देंगे इस तरीके से तो इसमें क्या होगी, एक एपिडर्मिस होगी, ठीक है, एक इसकी हाइपोडर्मिस होगी जिसको हम पेलिसेड टिश्यू बोलेंगे, ठीक है। यहाँ पर कुछ होगा इसका वेस्कुलर बंडल इस तरह से, और फिर इसके अंदर ये दूसरे टिश्यू होंगे, स्पॉन्जी टिश्यू वगैरह, इस तरह से होगा सिस्टम, ठीक है। इसके बाद में इसकी वापस से क्या होगी, लोअर एपिडर्मिस होगी। ये मान के चलते हम इस तरह से हमारी लीफ है, ठीक है। अब इसके अंदर देखो आप कि अगर कोई pathogen, कोई फंगस यहाँ पर ग्रो कर रहा है, इसकी सरफेस के ऊपर, सरफेस के ऊपर ग्रो कर रहा है, तो इस सरफेस से अपना भोजन वो यहाँ से यहाँ तक लेता है, ठीक है। मतलब वो अपने आप को इस वेस्कुलर बंडल के अंदर ट्रांसफर नहीं करता। कुछ बैक्टीरिया ऐसे होते हैं जो वहाँ से स्टार्ट करते हैं, कहाँ से, सरफेस से स्टार्ट करते हैं और पेलिसेड टिश्यू से होते हुए कहाँ पहुँच जाते हैं, वो यहाँ पहुँच जाते हैं वेस्कुलर बंडल में, और यहाँ पर अपना फूड लेते हैं, ठीक है। कुछ pathogen ऐसे होते हैं, वो pathogen सरफेस से एंट्री करते हुए अपना पेलिसेड टिश्यू में या यहाँ पर जो एयर से होते हैं, खाली जगह होती है उसके अंदर फैल जाते हैं, वो यहाँ पर अपना फूड लेते हैं। तो इसका मतलब ये समझ लीजिए आप कि अलग-अलग तरह के तीन pathogen है हमारे पास में, और ये तीनों pathogen एंट्री तो बाहर से करते हैं, लेकिन इनकी जो फूड सोर्स है वो डिफरेंट डिफरेंट है, मतलब कि वो अलग-अलग टिश्यू से अपना फूड ले रहे हैं, ठीक है। बात समझ में आ गई, ठीक। तो हम ये कह सकते हैं यहाँ पर चलिए नोट करना शुरू करिए। यहाँ पर हमें कह सकते हैं कि जो pathogen है हमारे, pathogen कोई सा pathogen होगा वो डिफर होगा, pathogen differ with, with respect to type of plant, पहली बात तो, ठीक है, ये जो pathogen है ये डिफर होगा with respect to type of plant, ठीक है ना, किसी पर्टिकुलर प्लांट के रेस्पेक्ट में ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप का होगा, ठीक है ना। दूसरा विद रेस्पेक्ट टू ऑर्गन, अलग-अलग ऑर्गन में, अलग-अलग ऑर्गन में ये डिजीज कोज करेगा, ठीक है। और विद रेस्पेक्ट टू टिश्यू, ये भी बात कर सकते हैं हम, टिश्यू में भी ये डिफरेंट होगा। इसके साथ साथ एक और चीज यहाँ पर है, वो है प्लांट की एज, ठीक है ना, एज। देखो कुछ, अ, ऑर्गेनिज्म ऐसे होते हैं जो ओल्ड एज प्लांट के अंदर इन्फेक्शन करते हैं, और कुछ ऐसे होते हैं जो यंग एज, जैसे कि जो सीडलिंग है, एज की बात करें हम तो तीन तरह की एज हमारे पास आती है। एक आती है हमारे पास में सीडलिंग एज, एक आती है हमारे पास में ओल्ड एज, और एक आती है हमारे पास में यंग एज, ठीक है ना। तो देखो ज़्यादातर जो pathogen होते हैं वो यंग एज के अंदर जो है इन्फेक्शन करते हैं। उसका रीजन ये होता है कि जब वो यंग एज के अंदर इन्फेक्शन करेंगे ना, तो इनको फूड जो है वो ज़्यादा समय के लिए मिलेगा, ठीक है। जब प्लांट तरुणावस्था में होगा और जब तक वो, अ, कंप्लीट अपना लाइफ साइकिल नहीं करेगा, मतलब जब तक लाइफ साइकिल अपना कंप्लीट करेगा तब तक वो काफ़ी टाइम लेगा, काफ़ी टाइम लेगा, तो वो पर्टिकुलर pathogen जो है वो ज़्यादा लंबे समय तक यहाँ से अपना फूड ले सकता है और अपना मल्टीप्लिकेशन कर सकता है, ठीक है। ओल्ड एज में क्या होता है कि टिश्यू ज़्यादा नहीं होते हैं, टिश्यू बहुत ज़्यादा खत्म हो जाते हैं, मतलब कि नाम मात्र के टिश्यू रहते हैं जो लाइव रहते हैं, तो वो वहाँ पर लेता रहता है। यहाँ पर भी ज़्यादा समय अगर उसको जीना है pathogen को तो वो यहाँ रहेगा, लेकिन अगर उसको कम समय जीना है तो वो सीडलिंग के साथ में इन्फेक्शन करता है। अब सीडलिंग के साथ अगर इन्फेक्शन हुआ तो सीडलिंग ज़्यादा समय जीता नहीं है और ये भी मर जाता है। इसी प्रकार से सेम कंडीशन ओल्ड के साथ भी होती है, ओल्ड एज प्लांट के साथ भी। ज़्यादा समय जीना है तो लंबे चलने वाले pathogen जो होते हैं वो यंग प्लांट के ऊपर अपना इन्फेक्शन क्रिएट करते हैं। तो बात समझ में आए? तो यहाँ पर जो पैथो-, pathogen है वो अलग-अलग हो सकते हैं with respect type, respect to type of plant, plant के रेस्पेक्ट में, with respect to type of organ, with respect to type of tissue और with respect to type of age, ठीक है ना। उनकी आयु के आधार पर वो अलग हो सकते हैं, टिश्यू के आधार पर अलग हो सकते हैं, ऑर्गन के आधार पर डिफरेंट हो सकते हैं और प्लांट के प्लांट के टाइप के आधार पर अलग हो सकते हैं, ठीक है ना। अब कुछ pathogen ऐसे होते हैं जो केवल स्पीसीज के आधार पर होते हैं, ठीक है ना। कुछ pathogen जो होते हैं वो स्पीसीज के आधार पर, इसके आधार पर, स्पीसीज के आधार पर। तो हम इसको ये लिख सकते हैं कि कुछ pathogen जो होते हैं स्पेसिफिकली रेस्ट्रिक्ट होते हैं, ठीक है ना। वो केवल सिंगल स्पीसीज के ऊपर ही अपना रोग पैदा कर सकते हैं, दूसरी स्पीसीज पर नहीं करेंगे, ठीक है। बात समझ में आए। कुछ ऐसे होते हैं जो एक स्पीसीज पर रोग पैदा कर सकते हैं तो दूसरी पर भी कर देते हैं, तीसरी पर भी कर सकते हैं, तो उनकी रेंज जो होती है वो वाइड होती है। इस तरह की जो रेंज है, जो हमने अभी तक जो रेंज लिखी है वो नेरो रेंज है। कैसी रेंज कहलाती है? ये कहलाती है नेरो रेंज, ठीक है ना, यानी कि कम रेंज के। ऐसे pathogen जो होते हैं वो नेरो रेंज के होते हैं। कुछ pathogen ऐसे होंगे जो डिफरेंट डिफरेंट प्लांट के ऊपर अपना रोग पैदा करेंगे, ठीक है ना। अब देखिए जैसे रस्ट होता है, रस्ट जो होता है वो डिफरेंट डिफरेंट स्पीसीज में होता है, ठीक है ना। गेहूं में भी होता है, जौ में भी होता है, है ना। इधर से क्या नाम है आपका, अ, गन्ने में भी हो जाता है रस्ट, सरसों में हो जाता है रस्ट। तो ये जो रस्ट डिजीज है या ब्लाइट डिजीज है, ये ब्लाइट डिजीज देखो आलू में भी हो जाती है, गन्ने में भी हो जाती है, है ना। और दूसरे जो सीडलिंग प्लांट होते हैं उन सब में लगभग ब्लाइट डिजीज हो जाती है। तो ये क्या है? ये है इनकी वाइड रेंज। वाइड रेंज का मतलब ये ज़्यादा से ज़्यादा प्लांट के अंदर अपना ग्रोथ कर सकते हैं, मतलब इनको स्पेसिफिक स्पीसीज नहीं चाहिए, ठीक है। तो हम यहाँ लिख देते हैं, लिखते भी जाते हैं, ध्यान रखना ताकि नोट्स भी बनते जाएंगे आपके। Some pathogens, some pathogens are, are restricted, restricted to a single species, ठीक है ना, मतलब इनकी रेंज जो है वो सिंगल स्पीसीज है। Other, other, other to a single genus, species के साथ में जीनस की बात कर लेते हैं हम। देखो अगर कोई pathogen केवल एक सिंगल स्पीसीज में रोग पैदा करता है, कुछ pathogen होते हैं वो जो सिंगल जीनस के अंदर रोग पैदा कर सकते हैं। तो सिंगल जीनस में क्या होता है, मल्टीपल स्पीसीज आती है। एक जीनस जो होगा उसमें मल्टीपल स्पीसीज होगी, ठीक है ना। ओ सॉरी, जीनस स्पीसीज ज़्यादा, स्पीसीज में ज़्यादा जीनस होंगे, इसको काट देते हैं। जैसे सोलेनम ट्यूबरोसम की बात करते हैं, ठीक है। इसमें ट्यूबरोसम क्या है, जीनस, और ये क्या है इसकी स्पीसीज। तो ये सोलेनम जीनस जो है, इस जीनस के अंदर बहुत सारी स्पीसीज है, जैसे ट्यूबरोसम है, सोलेनम लाइकोपर्सिकम है, ठीक है, सोलेनम मेलेंजिनम है, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारी स्पीसीज है। तो ये जो बहुत सारी स्पीसीज है, एक पर्टिकुलर जीनस उसके बहुत सारी स्पीसीज है, कोई pathogen अगर जीनस के ऊपर इन्फेक्शन कर रहा है तो इसका मतलब वो इन सारी स्पीसीज के ऊपर भी इन्फेक्शन कर सकता है। तो इसका मतलब है कि जीनस पर इन्फेक्शन करने वाला जो pathogen होगा उसका रेंज होगा वाइड रेंज, ठीक है। लेकिन अगर कोई pathogen किसी फैमिली के ऊपर इन्फेक्शन कर रहा है तो फिर जीनस का जो रेंज हो जाएगा वो नेरो हो जाएगा और फैमिली वाले का क्या हो जाएगा, वाइड हो जाएगा। तो इस तरह से हम डिफाइन करेंगे चीज़ों को। बात समझ में आ गई? चलिए, तो यहाँ हम लिख देते हैं, क्या लिखा हमने, other to a single genus, ठीक है। एंड आगे यहाँ से बढ़ाते हैं हम, and other have a wide range, have a wide range of host. कुछ की जो रेंज होगी वो कैसी होगी, वाइड रेंज होगी, जो किससे डिपेंड, किस, किसके ऊपर डिपेंडेंट होंगे, मतलब किसके ऊपर जो है रोग पैदा कर सकते हैं, फैमिलीज के ऊपर, ठीक है। अगर कोई फैमिलीज के ऊपर रोग पैदा कर रहा है तो उसकी रेंज जो है इनसे ज़्यादा वाइड हो जाएगी, ठीक है। अगर कोई सिंगल स्पीसीज से रोग पैदा कर रहा है तो उसकी रेंज इस, इस जीनस की रेंज उससे वाइड हो गई। और अगर कोई जीनस से फैमिली के ऊपर ज़्यादा रोग पैदा कर रहा है, फैमिलीज में जितने भी जीनस आते हैं उनके ऊपर रोग पैदा कर रहा है, तो फिर फैमिलीज की रेंज क्या हो जाएगी, वाइड हो जाएगी। बात समझ में आ गई यहाँ तक की, ठीक है। अब देखो, कुछ माइक्रोब्स ऐसे होते हैं जो केवल रूट के ऊपर पैदा, रोग पैदा करते हैं, कुछ ऐसे होते हैं जो स्टेम के ऊपर रोग पैदा करते हैं, और कुछ ऐसे होते हैं जो केवल लीफ के ऊपर, कुछ फ्रूट के ऊपर, कुछ वेजिटेबल्स के ऊपर ही रोग पैदा करते हैं, ठीक है। तो यहाँ लिख देते हैं हम, some pathogen grow exclusively, exclusively on root, root के ऊपर ग्रो हो सकते हैं, ठीक है ना, स्टेम के ऊपर ग्रो हो सकते हैं, केवल स्टेम के ऊपर, एक्सक्लूसिव का मतलब केवल, है ना, स्टेम के ऊपर, कुछ फ्रूट के ऊपर हो सकते हैं, लीव्स के ऊपर हो सकते हैं, कुछ लीव्स के ऊपर हो सकते हैं, कुछ फ्रूट के ऊपर ग्रो हो सकते हैं, ठीक है, कुछ वेजिटेबल्स के ऊपर ग्रो कर सकते हैं, वेजिटेबल्स के ऊपर ग्रो कर सकते हैं। बाद में समझ में आए, ठीक है ना। कुछ ऐसे pathogen होते हैं जो ओनली, कुछ pathogen ऐसे होते हैं जो केवल वेस्कुलर पैरासाइट होते हैं, ठीक है ना, मतलब कि वो केवल वेस्कुलर टिश्यू सिस्टम के ऊपर ही ग्रो करते हैं, ठीक है ना। इनको हम क्या बोलते हैं, वेस्कुलर पैरासाइट, जो केवल किसके अंदर, वेस्कुलर, वेस्कुलर टिश्यू सिस्टम के अंदर ही ग्रो हो सकते हैं। और ये वेस्कुलर टिश्यू सिस्टम क्या है आपका, जाइलम एंड फ्लोएम, ठीक है। इसमें ज़्यादातर pathogen जो होते हैं वो फंगस होते हैं और दूसरे क्या होते हैं, बैक्टीरिया होते हैं। ज़्यादातर बैक्टीरिया ही मिलेंगे हमें, फंगस कम ही मिलेगा, लेकिन फिर भी कुछ फंगस होते हैं और कुछ बैक्टीरिया होते हैं जो यहाँ पर जाइलम और फ्लोएम में रोग पैदा करते हैं, ठीक है। ठीक है, बात समझ में आई। अब देखो कुछ pathogen जैसा कि हमने कहा कि कुछ एज के हिसाब से रोग पैदा करते हैं, ठीक है ना, एज के हिसाब से। कुछ pathogen यंग प्लांट के ऊपर, यंग प्लांट के जो टेंडर पार्ट होते हैं उनके ऊपर रोग पैदा करते हैं, ठीक है। दूसरे जो होते हैं वो मैच्योर टिश्यू के ऊपर रोग पैदा करते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ बात करते हैं सम pathogen अटैक ऑन या ग्रो ऑन, किसके ऊपर ग्रो होंगे, यंग एज के ऊपर, यंग एज, यंग एज के अंदर टेंडर पार्ट ऑफ प्लांट, ठीक है ना, जो, अ, क्या बोलते हैं इसको, तरुण जो पौधे, तरुण पार्ट जो होता है, टेंडर का मतलब होता है तरुण, ठीक है ना, तरुण जो पार्ट होता है पौधे का, जो मुलायम सा भाग होता है, वहां पर अटैक करते हैं, ठीक है ना। कुछ जो होते हैं वो मेच्योर पर, मेच्योर पार्ट के ऊपर अपना रोग पैदा करते हैं, जो मेच्योर पार्ट होता है प्लांट का उसके ऊपर रोग पैदा करते हैं, ठीक है। अब देखो कुछ ऐसे होते हैं जो उस पर्टिकुलर होस्ट पर ही अपना रोग पैदा करते हैं। तो इसका मतलब है कि वो पर्टिकुलर जो होस्ट है वो होस्ट के साथ साथ ही बने हैं, जैसा कि हमने पढ़ा था ना इसके अंदर इवोल्यूशन के अंदर पढ़ा था, ठीक है ना। कुछ ऑब्लिगेट पैरासाइट ऐसे होते हैं जो स्पेशलाइज्ड होते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि उनका जो इवोल्यूशन हुआ है ना वो स्पेशलाइज्ड इसलिए है क्योंकि वो उस पर्टिकुलर प्लांट के ऊपर ही ग्रो हो सकते हैं, वो दूसरे प्लांट के ऊपर ग्रो नहीं हो सकते। तो इसका मतलब है कि उनका इवोल्यूशन जो हुआ है वो उस होस्ट के साथ साथ ही हुआ है, ठीक है ना। वो ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि उनको एक स्पेसिफिक न्यूट्रिएंट की रिक्वायरमेंट होती है जो केवल वही होस्ट उनको प्रोवाइड करवा सकता है, दूसरा नहीं करवा सकता। बात समझ में आई? तो ऐसे होस्ट, ऐसे pathogen को हम बोलते हैं ऑब्लिगेट पैरासाइट। क्या बोलते हैं ऐसे pathogen को हम? ऐसे pathogen को हम बोलते हैं ऑब्लिगेट पैरासाइट। बात समझ में आई? ये से, ठीक है।
देखो जैसे यहाँ पर हम बात करें कि ये जो ऑब्लिगेट पैरासाइट होते हैं, ये इनका जो होस्ट होता है वो स्पेसिफिक होता है। ऑब्लिगेट पैरासाइट होता है वो पैरासाइट के लिए, ये पैरासाइट जो होते हैं स्पेशलाइज्ड होते हैं। इनका जो होस्ट होता है वो कैसा होता है, स्पेशलाइज्ड होता है, ठीक है ना। वो इसलिए होता है क्योंकि एक तो पहला कारण देखिए इनका जो इवोल्यूशन हुआ है, इवोल्यूशन जो हुआ है इनका वो किसके साथ हुआ है, होस्ट के साथ ही हुआ है, ठीक है ना। होस्ट एंड पैरासाइट का जो इवोल्यूशन हुआ है वो पैरेलल हुआ है, पैरेलल मतलब कि साथ साथ हुआ है। दूसरा यहाँ पर जो फूड मिलता है, ठीक है ना, ये जो पैरासाइट को रिक्वायर जो फूड होता है, रिक्वायर फूड, ये स्पेसिफिक, स्पेसिफिक जो होस्ट होता है, स्पेसिफिक जो होस्ट होता है वो क्या करता है, इनको प्रोवाइड करवाता है, दूसरा इनको प्रोवाइड नहीं करवा सकता, ठीक है। बात समझ में आए? ओके, चलिए अब देखिए एक और जैसे हम बात करें कि वायरस, बहुत सारे ऐसे वायरस होते हैं, निमेटोड हैं, ठीक है ना, ये सब क्या है, ऑब्लिगेट पैरासाइट है। देखो एक सेकेंड, ठीक है, देखो हाँ हाँ एक सेकेंड अभी बताता हूँ मैं, एक मिनट रुको। देखो कुछ होस्ट, कुछ जो अपने निमेटोड्स होते हैं, देखो यहाँ पर ये एक्सेप्शन है, एक्सेप्शन है, एक्सेप्शन, एक्सेप्शन ऐसे है, ये ऑब्लिगेट पैरासाइट तो है, कुछ वायरस जो है वो ऑब्लिगेट पैरासाइट है, ठीक है, ऑब्लिगेट पैरासाइट फॉर एग्जांपल जैसे कि वायरस की बात की हमने, ठीक है, दूसरा हमने किसकी बात की यहाँ पर, निमेटोड की बात की, निमेटोड, ठीक है। अब ये वायरस और निमेटोड होते, ये होते तो ऑब्लिगेट पैरासाइट है, लेकिन ये फिर भी इनके जो होस्ट होते हैं वो डिफरेंट होस्ट होते हैं, ठीक है ना। हाँ, तो ये जो निमेटोड है, वायरस है, ये अटैक कर सकते हैं, ये अटैक कर सकते हैं डिफरेंट होस्ट पर, डिफरेंट होस्ट पर। तो ऐसे जो अटैक कर सके डिफरेंट होस्ट प्लांट पर, उनको हम बोलते हैं नॉन ऑब्लिगेट पैरासाइट, ठीक है। अब देखो नॉन ऑब्लिगेट पैरासाइट क्या होते हैं, इनकी भी बात कर लेते हैं अपन। नॉन obligate parasite. Non obligate parasite का मतलब फैकल्टेटिव पैरासाइट, फैकल्टेटिव पैरासाइट, ठीक है। नॉन ऑब्लिगेट पैरासाइट का मतलब है फैकल्टेटिव पैरासाइट। फैकल्टेटिव पैरासाइट किसको कहेंगे? देखो फैकल्टेटिव पैरासाइट में क्या होता है कि इनका पैरासाइट तो फिक्स है, पर्टिकुलर, अ, जो पैरासाइट होते हैं, जैसे फंजाई मान लीजिए, ठीक है, जैसे कि हम बात करें फॉर एग्जांपल फंजाई की। अब ये जो फंजाई होती है ये रूट पर अटैक करती है, किस पर अटैक करती है? रूट पर अटैक करती है, ठीक है ना। कुछ जो फंजाई होती है वो स्टेम पर अटैक करती है, कुछ जो फंजाई होती है वो लीफ के ऊपर, ठीक है ना, रूट के ऊपर, लीफ के ऊपर, स्टेम के ऊपर, फ्रूट के ऊपर, इनके ऊपर ये फ्रूट लिख देते हैं, फ्रूट के ऊपर क्या करती है ये अटैक करती है। बात समझ में? अब मान लीजिए ग्रो हो गई गलती से कहीं ना कहीं, ठीक है, और देखो ये रूट पर अटैक करती है, एक ही फंग ऐसे जैसे फंजाई है, एक ही फंजाई है, आप इसको ऐसे समझो नॉन ऑब्लिगेट को। ऑब्लिगेट का मतलब तो ये था कि केवल रूट के ऊपर ही वो क्या कर सकती, वो, अ, जो है क्या करती है अपना, अ, रोग पैदा करती है। लेकिन यहाँ पर क्या हो रखा है, यहाँ पर ये हो रखा है कि वो रूट के साथ साथ स्टेम के ऊपर भी रोग पैदा कर रही है और स्टेम के साथ साथ वो फ्रूट के ऊपर भी रोग पैदा कर रही है, तो इसको ऑब्लिगेट नहीं कहेंगे। ये तीनों पार्ट में अपना डिवीजन कर रही है, मतलब वहां पर तीनों जगह पर ये अपना जनन कर रही है, ठीक है। अब देखो दूसरी बात क्या होता है यहाँ पर, इसका कारण क्या है, देखो, हाँ, हम्म, नहीं ऐसे समझे नहीं आप लोग। देखो इसका कारण क्या है, देखो एक pathogen है और वो pathogen किसी पर्टिकुलर पार्ट पे, देखो अभी ने बात की थी ना अभी हमने कि कोई pathogen है वो पर्टिकुलर रूट के ऊपर क्या कर रहा है, अपना रोग पैदा कर रहा है, कोई pathogen है वो स्टेम के ऊपर अटैक कर रहा है, कोई pathogen जो है वो फ्रूट के ऊपर अटैक कर रहा है, ठीक है। जैसे समझो आप इसको चीज को, देखो मान लेते हैं फॉर एग्जाम्पल ये स्टेम है, प्लांट का स्टेम है, और ये pathogen इसके ऊपर अटैक कर रहा है, तो हम कहेंगे कि भाई ये स्टेम के अंदर अपना डिजीज कॉज करता है, ठीक है। यहाँ पर कोई लीफ है, मान लेते हैं ये लीफ है, लीफ के ऊपर रोग पैदा कर रहा है, तो हम कहेंगे कि ये पर्टिकुलर pathogen जो है वो लीफ को अटैक करता है, ठीक है। कोई फ्रूट है, मान लेते हैं कि ये फ्रूट है और इस फ्रूट के ऊपर कोई pathogen अटैक कर रहा है, तो हम क्या कहेंगे कि भाई ये pathogen फ्रूट के ऊपर क्या करता है, अटैक करता है। समझ में आ गई बात?
लेकिन कोई ऐसा pathogen है जो इन तीनों के ऊपर ही रोग पैदा कर रहा है, तो अब क्या हो गया, अब वो उसको इन तीनों से ही क्या मिल रहा है, फूड मिल रहा है। इन तीनों से क्या मिल रहा है, इस लीफ से भी उसको क्या मिल रहा है भाई, फूड मिल रहा है। इस स्टेम से भी क्या मिल रहा है उसको, फूड मिल रहा है, इसीलिए तो यहाँ पर वो है। इसी, इसी तरह इस फ्रूट से भी क्या मिल रहा है उसको, फूड मिल रहा है, ठीक है, तीनों से फूड मिल रहा है। इसका मतलब है कि यहाँ पर इस स्टेम के अंदर, इस लीफ के अंदर और इस फ्रूट के अंदर जब वो यहाँ पर है, सेम pathogen, pathogen डिफरेंट नहीं है, pathogen कैसा है, सेम pathogen, ठीक है, डिफरेंट प्लांट पार्ट है, पार्ट डिफरेंट है, ठीक है, इन प्लांट पार्ट की एज भी डिफरेंट है, ठीक है, यहाँ पर जो प्लांट पार्ट है वो क्या है, डिफरेंट है, डिफरेंट प्लांट पार्ट है, पहली बात तो। दूसरी बात, डिफरेंट ही इनकी क्या है, एज है। पहले स्टेम बना, चलो फिर लीफ बनी और फिर फ्रूट बना। सबसे यंग कौन है, फ्रूट, उसके बाद कौन है, लीफ, और उससे कम यंग कौन है, स्टेम। पहले इसने स्टेम को खा लिया, फिर इसके बाद ये लीफ में चला गया और फिर उसके बाद में ये फ्रूट में चला गया। तीनों जगह पर ये अपना संक्रमण फैलाए हुए है, ठीक है। क्यों फैलाए हुए बताओ? बिल्कुल, देखो ये जो डिफरेंट पार्ट है प्लांट के और डिफरेंट एज है, इसका मतलब है कि ये यहाँ पर कोई भी इसी, इस विशेष प्रकार का ऐसा हानिकारक प्रभाव शो नहीं कर रहा है, ठीक है। अगर ऐसा हानिकारक प्रभाव शो करता तो वो प्लांट पार्ट डैमेज हो जाता, पहले से मर जाता है, ठीक है ना। या फिर हम ये कह सकते हैं कि pathogen को कोई भी यहाँ पर नॉन टॉक्सिक प्रोडक्ट नहीं मिला है। बात समझ में आ रही है ना भाई? एक तो pathogen तो इसको खा रहा है, तो pathogen तो एक लिमिटेशन में खा रहा है, उसको पता है pathogen को कि अगर मैं इसको पूरा फिनिश कर दूंगा तो फिर नेक्स्ट टाइम मैं क्या यूटिलाइज करूंगा, ठीक है। तो pathogen ने तो अपना रेंज बना रखा है एक स्पेसिफिक कि भाई मुझे इतना इतना पार्ट ही खाना है, इसके बाद मुझे आगे संक्रमण करना है ताकि वो पार्ट बचा रहे और वो अपना फूड बनाता रहे, ठीक है। तो यहाँ पर pathogen के साथ में दो कंडीशन होती है। एक तो pathogen जो है आपका, जो pathogen है वो pathogen एक्सपोज नहीं होता है, ठीक है ना। Pathogen pathogen जो है वो क्या नहीं होता, एक्सपोज नहीं होता है किसी भी टॉक्सिक मटेरियल से। मतलब यहाँ पर उसको टॉक्सिक मटेरियल नहीं मिल रहा कुछ भी, ठीक है ना, कोई भी टॉक्सिन नहीं मिल रहा। दूसरी बात, ये जो pathogen है ये डिपेंड है किसके ऊपर, ये डिपेंड है जो आपका होस्ट है उस होस्ट के द्वारा बनाए जाने वाले एंजाइम पर, उसके बनाए जाने वाले सब्सटेंस के ऊपर, ठीक है, जो केवल उसी प्लांट पार्ट के अंदर वो अवेलेबल है। बात समझ में आए? डिपेंड ऑन एंजाइम या सब्सटेंस, तभी तो वो यहाँ से यहाँ पहुँच रहा है। भाई अगर मान लो लीफ वो प्रोडक्ट ही तैयार नहीं करती जिसको ये pathogen यूटिलाइज करे, तो वो pathogen लीफ स्टेम से निकलकर लीफ में क्यों आता? सीधी सी बात है, लीफ ही, लीफ की जगह पर वो pathogen कहाँ ट्रांसफर हो गया नेक्स्ट स्टेज में, फ्रूट के ऊपर, क्योंकि अब फ्रूट भी वही चीज बना रहा है, ठीक है, और फ्रूट भी कोई ऐसा केमिकल, हार्मफुल केमिकल नहीं बना रहा उसके लिए जिससे वो pathogen मर सके, ठीक है ना, बात समझ में आए? तो हम ये कह सकते हैं कि ये इस तरह से अपनी बॉन्डिंग करके रखते हैं pathogen, किसके साथ में, अपने होस्ट के साथ में, ताकि होस्ट को भी ज़्यादा नुकसान नहीं हो और उनका भी काम चल जाए, ठीक है। अब ये जो नॉन ऑब्लिगेट पैरासाइट होते हैं ये पर्टिकुलर पार्ट पर इन्फेक्शन ना करके किसी भी पार्ट के ऊपर इन्फेक्शन कर सकते हैं, ठीक है। अब देखो ये तो हो गए बॉन्डिंग पैरासाइट, इनको हम बोलते हैं बॉन्डिंग पैरासाइट, ठीक है। कुछ ऐसे pathogen होते हैं जो कुछ समय के लिए तो pathogen रहते हैं और कुछ समय के लिए कोई pathogen का काम नहीं करते, ठीक है। तो ऐसे जो pathogen होते हैं उनको बोला जाता है नॉन बाइंडिंग पैरासाइट। क्या बोला जाता है? नॉन बाइंडिंग पैरासाइट, याद रखना ये बात। ये जो नॉन बाइंडिंग पैरासाइट होते हैं ये कुछ समय के लिए ही pathogen होते हैं और ये डिजीज कोज कर सकते हैं, कोज डिजीज ऑन ओनली या तो एक में, एक प्लांट में और कुछ प्लांट स्पीसीज में, और इन सम प्लांट स्पीसीज, इनको हम बोलते हैं नॉन बाइंडिंग पैरासाइट, ठीक है। एक तो कैसा पैरासाइट हो गया, बाइंडिंग पैरासाइट हो गया, दूसरा कौन सा हो गया, नॉन बाइंडिंग पैरासाइट हो गया। बात समझ में, ठीक है।
देखो बिल्कुल सही बात है ये। कोई भी pathogen जब प्लांट के ऊपर अटैक करेगा, ठीक है ना, कोई भी pathogen किसी प्लांट के ऊपर अटैक करेगा तो डेफिनेटली प्लांट अपना डिफेंस मैकेनिज्म स्टार्ट करेगा। जैसा कि हमने यहाँ कहा ना, यहाँ हमने क्या कहा कि ये नॉन ऑब्लिगेट पैरासाइट है, ठीक है। ये इस pathogen ने यहाँ पर अपना अटैक कर दिया, अटैक कर दिया तो इसने अपना कोई डिफेंस सिस्टम स्टार्ट किया होगा डेफिनेटली। डिफेंस सिस्टम स्टार्ट तो कर लिया इसने, लेकिन वो डिफेंस सिस्टम जो उसने स्टार्ट किया वो इस pathogen के लिए क्या नहीं है, टॉक्सिक नहीं है। ये बना तो रहा है कुछ टॉक्सिक। देखो जब भी कोई pathogen अगर प्लांट पे अटैक करेगा बेटा तो क्या होगा, प्लांट अपने आप को बचाएगा डेफिनेटली। तो जब वो बचाएगा तो वो कुछ ना कुछ प्रोड्यूस करेगा, कोई ना कोई केमिकल प्रोड्यूस करेगा। तो जब वो केमिकल प्रोड्यूस करेगा उस pathogen से लड़ने के लिए, लेकिन pathogen के लिए वो केमिकल हार्मफुल है ही नहीं, टॉक्सिक है ही नहीं, और है भी तो बिल्कुल कैसा है, नॉर्मल सा टॉक्सिक है जिसको वो पचा लेता है, कोई दिक्कत नहीं है। वो उसको न्यूट्रलाइज कर लेता है, दूसरा पदार्थ अपना छोड़ता है और उस, उस केमिकल को क्या कर लेता है, न्यूट्रलाइज कर लेता है। इस चीज़ को भी हम समझ लेते हैं। यहाँ पर देखो, मान लीजिए ये सेल है, ठीक है, और इस सेल में ये कोई pathogen है और ये pathogen एंटर कर गया यहाँ पर इस तरीके से, ठीक है। तो जब ये एंटर करना स्टार्ट हुआ होगा ना, उससे पहले ही यहाँ पर इन सेल ने कुछ केमिकल बनाना स्टार्ट कर दिया। इस केमिकल का न्यूक्लियस, इस सेल का जो न्यूक्लियस है वो कुछ केमिकल बनाना क्या कर देता है, स्टार्ट कर देता है, ठीक है। अब स्टार्ट तो कर दिया इसने, केमिकल भी बना दिया, लेकिन इसका pathogen पर इफेक्ट नहीं हुआ। इसका रीजन क्या है? इसका रीजन है कि ये pathogen ने भी क्या कर दिया, अपना कुछ केमिकल बनाना स्टार्ट कर दिया, और उस केमिकल ने क्या कर दिया, इन दूसरे जो प्लांट के द्वारा बनाए गए केमिकल थे उनको क्या कर दिया, न्यूट्रलाइज कर दिया। क्या कर दिया भाई, न्यूट्रलाइज कर दिया। न्यूट्रलाइज कर दिया तो इन केमिकल का कोई इफेक्ट नहीं हुआ और pathogen अपना वो फूड यहाँ पर ले रहा है, ग्रोथ कर रहा है, ठीक है ना। तो ये इस तरह से काम करते हैं। ये बात समझ में? तो हम ये कह सकते हैं कि कुछ प्लांट पार्ट तो ससेप्टेबल होते हैं pathogen के, है ना। तो बहुत ही कम ऐसे प्लांट होते हैं जो ससेप्टेबल होते हैं, ऐसी कंडीशन है ना बहुत ही कम होती है, ठीक है ना। देखो ज्यादातर तो क्या होगा कि प्लांट है ना उस pathogen को क्या करेगा, रिमूव ही कर देगा, हटा देगा, मार देगा, मारने की कोशिश कर दे, करेगा, ठीक है ना।
हाँ देखो ये बात सही है, एक पर्टिकुलर pathogen जो है ना वो एक से ज़्यादा प्लांट को इन्फेक्ट कर सकता है, लेकिन वो वहाँ पर जो उसकी कंपेटेबिलिटी है ना वो डिफरेंट डिफरेंट होगी। ये आगे हम लिख रहे हैं ना, इसी बात को तो लिख रहे हैं अपन, ठीक है, ठीक है। अब मान लीजिए किसी केस की बात करते हैं तो नंबर ऑफ प्लांट स्पीसीज, ये चीज याद रखो आप, number of plant species, number of plant species known, known to be susceptible, known to be susceptible to a pathogen, ठीक है। कुछ स्पीसीज है जो pathogen से क्या है, ससेप्टिबल है, ठीक है, लेकिन कितनी है, फ्यू, कुछ ही है, फ्यू इन थाउजेंड। मतलब कि अगर आप किसी स्पीसीज को एक हज़ार पादपों के ऊपर भी अप्लाई करोगे तो भी उनमें से वो कुछ ही पादपों के लिए क्या होगी, ससेप्टिबल होगी, बाकी सब तो क्या करेंगे उसको एक्सेप्ट ही नहीं करेंगे, ठीक है। उसका कारण क्या होता है, देखो बहुत सी बार क्या होता है, ये चीज़ हम समझते हैं। कारण क्या होता है, एक तो मेन रीजन होता है इनका due to change genetic, due to genetic change, ठीक है। अब जैसे मान लीजिए आपने कोई प्लांट उगा दिया यहाँ पर, ठीक है, और इस प्लांट में क्या हो गया, एक रोग पैदा कर लिया आपने, ठीक है। अब आपने क्या किया कि इस प्लांट को मॉडिफाई कर दिया, मॉडिफाई कर दिया या यहाँ पर कोई दवा छिड़क दिया। आप हर साल यहाँ पर एक खेत लगाते हो और इस खेत में क्या कर देते हो, आपको पता है कि अगले साल ये फलां रोग होने वाला है खेत के अंदर, और आप क्या करते हो, शुरुआत में इसके ऊपर दवा को छिड़क देते हो। तो यहाँ पर जो pathogen है ना वो ससेप्टेबिलिटी कोज करने के लिए क्या करेगा, अपने जेनेटिक स्ट्रक्चर में चेंज कर लेगा। तो हमने इस पौधे को क्या किया, दवा छिड़क कर कर दिया इसको इम्यूनाइज, क्या कर दिया इसको हमने, इम्यूनाइज कर दिया। तो आपने इसको इम्यूनाइज तो कर दिया, लेकिन जो pathogen है उस pathogen ने क्या कर लिया, अपने जेनेटिक स्ट्रक्चर में चेंज कर लिया। तो इस वजह से क्या हुआ, जो pathogen यहाँ पर अटैक करने के लिए ससेप्टेबल हो गया, ठीक है ना।
ठीक है, तो इस तरीके से ये क्या करते हैं, अपने आप को एक्सेप्टेबल बना लेते हैं दूसरी स्पीसीज से। बात समझ में आई? तो कुछ जेनेटिक में चेंज कर लेते हैं अपना, कुछ अपने स्पेसिफिक टूल तैयार कर लेते हैं, ठीक है ना। जैसे कि आगे पढ़ेंगे हम एप्रोसोरियम। अगर देखो जब अटैक होता है ना तो प्लांट भी कुछ ना कुछ डिफेंस मैकेनिज्म अपना शो करता है भाई, इस बात को समझ लो आप, है ना। हर कोई pathogen डायरेक्ट अटैक नहीं कर सकता उसके ऊपर, वो भी तो अपनी प्रोटेक्शन करेगा ना, नेचर में है तो अपने आप को बचाने के लिए नेचर में वो भी तो अपनी प्रोटेक्शन शो करेगा, करेगा नहीं करेगा? करेगा ना। तो उस के रेफरेंस में जब कोई pathogen बार बार उसके ऊपर अटैक कर रहा है, बार बार अटैक कर रहा है, तो उससे बचने के लिए, उस pathogen से बचने के लिए वो क्या करेगा, कुछ ना कुछ बनाएगा डेफिनेटली। तो वो जो भी प्रोडक्ट बनाएगा वो उस pathogen के रेफरेंस में बनाएगा, अपने खुद के लिए नहीं बना रहा वो उसको, ठीक है। अब pathogen भी अपने आप को बचाएगा नेचर में, अभी तो जब वो रोग पैदा करने आया है, भोजन लेने आया, फूड लेने आया है, तो वो भी तो अपने आप को बचाएगा ना। तो जब वो बचाएगा अपने आप को, तो उसको बचाने के लिए वो भी दूसरा प्रोडक्ट बनाएगा। वो दूसरा प्रोडक्ट प्लांट को मारेगा नहीं, ये भी ध्यान रखो आप, क्योंकि अगर सेल को वो डैमेज कर देगा तो फिर खाएगा क्या, है ना। टिश्यू को डैमेज कर दिया उसने तो वो खाएगा क्या, फिर वहाँ फूड मिलेगा कहाँ उसको। तो वो क्या करता है, उस बनाए हुए केमिकल का न्यूट्रलाइजेशन कर देता है। ज़्यादातर में ये होता है, है ना। कुछ क्या करते हैं, देखो दो तरह के pathogen है, वही जिस तरह से दुनिया में दो तरह के इंसान हैं। एक जब किसी, हाँ हाँ मैं वही बता रहा हूँ, ठीक है। देखो क्या है कि दुनिया में दो तरह के इंसान हैं। एक इंसान ऐसे होते हैं जो जब झीमने जाते हैं ना तो ऐसे बड़ी सी प्लेट लेते हैं और उसमें सारा ठूंस लेते हैं, समझ रहे हैं बात। उनको ये लगता है कि ये ख़त्म होने वाला है और ये मैंने जो ले लिया ना बस वो मेरा है और मुझे इसी को खाना है कम्प्लीटली। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो एक छोटी सी प्लेट लेते हैं और पहले एक चीज़ को टेस्ट किया, फिर दूसरी को टेस्ट किया एंड then third को टेस्ट किया, इस तरह से चलता है उनका धीरे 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 धीरे। तो pathogen भी अलग अलग इसी तरह से काम करते हैं अपना, वो सीधे एक साथ टूट नहीं पड़ते हैं, है ना। कुछ pathogen ऐसे हैं जो सीधे एक साथ टूट पड़ते हैं और पूरे प्लांट का ही खात्मा कर देते हैं। तो भाई उनका लाइफ स्पान छोटा होता है, आप ये समझ के चलिए, है ना। जो pathogen का लाइफ स्पान ज़्यादा बड़ा है वो आराम आराम से फूड को लेगा वहाँ पर, ठीक है ना, और अपना प्रोजिनी बनाएगा। और जिन pathogen का लाइफ स्पान छोटा है वो तो क्या करेगा, वो तो एक साथ ही अटैक कर देगा, खा पका के उसको पूरा करेगा, ख़त्म करेगा। तो जिस सेल के अंदर वो जा रहा है या जिस टिश्यू के अंदर वो रह रहा है वहाँ पर उसको सबको एकदम मटियामेट कर देगा, है ना, ठीक है। हाँ, तो उस इस तो उस कंडीशन में क्या होता है, प्लांट को डिफेंस मैकेनिज्म स्टार्ट करने में टाइम लग जाता है, ठीक है। हाँ, इसीलिए तो वो सीधा डायरेक्ट अटैक कर देता है उसके ऊपर, ठीक, ओके, ठीक है। तो ये था हमारा होस्ट रेंज ऑफ pathogen.
इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक के साथ हम मिलेंगे कल, तब तक के लिए good bye, thank you very much. तो आप इसी तरह से समय पर अपनी कक्षाएं लेते रहें, जब भी आपके पास नोटिफिकेशन आता है ऑन करिए और क्लास जो है आपकी स्टार्ट हो जाएगी। तो कोई भी डाउट है तो इस तरह से डाउट पूछोगे तो थोड़ा मज़ा आएगा पढ़ने का। ओके, thank you, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए गुड बाय। ये हो गया हमारा।